तो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूँ Minecraft के 1.18 के न्यू डायमंड ग्लिच में। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए डायमंड ग्लिच लेके आया हूँ जिसे आप अपने Minecraft में यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले तो एक, दो और तीन ब्लॉक आपको इस तरह से रखने हैं। तो आपको इस तरह से जो है ब्लॉक रखने। उसके बाद यहाँ पे आपको एक चेस्ट रखनी है, इसके ऊपर आपको हॉपर लगाना है। सबसे पहले तो आप एक हॉपर यहाँ पे लगाइए, उसके बाद एक यहाँ पे, उसके बाद आपको इस तरफ यहाँ पे एक और हॉपर लगाना है। तो आपको इस तरह से हॉपर जो है कनेक्ट करने, आप लोग देख सकते हो। उसके बाद इन दोनों ब्लॉक के ऊपर आपको रेज डस्ट डालनी है इस तरह से। उसके बाद यहाँ पे आपको रेड टॉर्च लगानी है और इस तरफ जाके भी आपको रेड टॉर्च लगा देनी है। तो आप लोग देख सकते हो ये मशीन कुछ इस तरह से दिखाई देगी। आपको इस तरह से बनानी है। बनने के बाद आपको यहाँ पे दो डायमंड ब्लॉक लेने, वन टू, आपको इस तरह से लगाने। इस वाले को आपको छोड़ देना है, देख सकते हो। तो आपको केवल दो डायमंड ब्लॉक लगा देने। दो डायमंड ब्लॉक लगाने के बाद आपको ऊपर आना है, आपको वन टू और यहाँ पे आपको एक नॉर्मल पिस्टन लगानी है इस तरह से। तो आप लोग देख सकते हो एक नॉर्मल पिस्टन आपको यहाँ पे इस तरह से लगानी है। इस तरह से लगने के बाद अब आपको इस तरफ आना है। यहाँ पे अब हमें क्या करना है, यहाँ पे भी आपको वही टेक्निक यूज़ करनी है, लेकिन यहाँ पे थोड़ी अलग तरीके से काम करेगी। तो वो मैं आपको बता दूँ, आपको यहाँ पे गलती बिल्कुल भी नहीं करती है। आप में से बहुत सारे लोग मिस्टेक करते हैं जिस वजह से, जिस कारण जो है मशीन वर्क नहीं करती। तो आप यहाँ पे कोई भी गलती बिल्कुल भी मत करना। मैं आपको बताता हूँ कि आपको यहाँ पे कौन सी टेक्निक यूज़ करनी है। तो उसके बाद आपको ये जो ब्लॉक है इन ब्लॉक को तोड़ देना है, इस तरफ आना है और यहाँ पे भी आपको दो ब्लॉक ऊपर जाना है इस तरह से। उसके बाद एक स्लाइम पिस्टन लगानी है इस तरह से, आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे इन्हें भी तोड़ दीजिए ब्लॉक को। यहाँ पे आप लोगों को गैप रखना है बीच वाले में। उसके बाद पीछे आना है, एक ब्लॉक आपको यहाँ पे रखना है, दूसरा ब्लॉक यहाँ पे रखना है। तो मशीन इस तरह से वर्क करेगी, आप लोग देख सकते हो। अब इसी तरह से आप इसे चलने दीजिए। यहाँ पे अभी जो है आपके जो डायमंड है वो डुप्लीकेट नहीं होंगे। तो मैं आपको बताऊंगा कि डायमंड डुप्लीकेट कब होंगे, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो इस तरह से मशीन जो है वर्क करेगी। अब आपको क्या करना है, अब आपको सबसे पहले तो आगे चले जाना है।
आगे जाकर आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे आना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एक और ब्लॉक लगाना है। तो ये मशीन कुछ इस तरह से वर्क करेगी। उसके बाद आपको यहाँ पे एक नॉर्मल पिस्टन लेनी है, यहाँ पे ऊपर लगानी है, इस तरह से काम करेगी, नीचे लगानी है, इस तरह से वर्क करेगी। आप लोग देख सकते हो। आपको इस तरफ आना है, यहाँ पे भी एक पिस्टन लगानी है, इस तरह से काम करेगी। इसके ऊपर भी पिस्टन लगानी है, इस तरह से ये वर्क करेगी। आप लोग देख सकते हो। स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिएगा, बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत कीजिए। उसके बाद पीछे से आपको पीछे की तरफ जाना है, यहाँ पे आपको डिस्पेंस डिस्प ऑब्जर्वर लेने, उन्हें आपको यहाँ ऊपर यहाँ ऊपर लगाने इस तरह से। तो आप लोग देख सकते हो ये इस तरह से वर्क करेंगे, इस तरह से काम करेंगे। उसके बाद बीच वाले ब्लॉक में आपको एक ब्लॉक रखना है, इस तरह से इस डिस ऑब्जर्वर के ऊपर इस तरह से ब्लॉक लगाना है। आप ब्लॉक लगाइए, इस तरह से ये बन जाएगी। अब आपको एक स्लाइम पिस्टन यहाँ पे इस तरह से लगानी है जो इस तरह से वर्क करेगी। आप लोग देख सकते हो यहाँ से जो हमारी मशीन है अब वो काम करना शुरू करेगी। उसके लिए हमें अब दो ब्लॉक की और ज़रूरत है। तो मैं उन्हें लगाने से पहले आपको बता दूं कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों इस तरह से मशीन जो है वर्क करेगी। अब यहाँ से जो मेन काम है वो मैं आपको बताऊंगा, तो आप लोग वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे रेड ब्लॉक जो है उसे आपको लेना है, यानी कि रेड रेड स्टोन का जो ब्लॉक है उसे लेना है। उसे आपको ये जो पिस्टन है हमारे सामने उसके ऊपर लगाना है। तो आपका ये जो मशीन है इस तरह से अब वर्क करेगी, आप लोग देख सकते हो इस तरह से काम करेगी। और आप अब आप अगर चेस्ट ओपन करोगे तो इसके अंदर अभी आपको कुछ भी नहीं मिलने वाले हैं। तो ऐसा क्यों हो रहा है वो भी मैं आगे आपको बताऊंगा। अब आपको बस यहाँ पे वेट करना है और वेट करने के लिए आपको जो है कुछ समय यहाँ पे वेट करना है। तो मैं यहाँ पे वेट करता हूँ, लेकिन आपको लगेगा कि आपको नीचे वेट करना है, ऐसा बिल्कुल भी मत करना। आपको यहाँ पे एक एफ के एरिया बनाना है, आपको यहाँ से केवल टेन ब्लॉक ऊपर चले जाना है। तो आप टेन ब्लॉक का जो है एफ के एरिया बनाइए। तो मैं यहाँ पे एफ के एरिया बना लेता हूँ। तो मैं इतना ऊपर आ जाता हूँ। उसके बाद आपको केवल पाँच मिनट यहाँ पे इंतज़ार करना है। तो पाँच मिनट होने के बाद आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद आप जैसे ही चेस्ट को ओपन करोगे तो यहाँ पे जो आपके डायमंड है वो डुप्लीकेट होना भी शुरू कर देंगे। तो आप लोग देख सकते हो इस तरह से आप जो है अपने वर्ल्ड में डायमंड डुप्लीकेट मशीन बना सकते हो। और आप लोग देख सकते हो ये मशीन काम भी कर रही है और हमें जो है डायमंड यहाँ पे डुप्लीकेट करके भी दे रही है। तो दोस्तों आप भी अपने वर्ल्ड में इस तरह की अगर मशीन बनाना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं आपके लिए इसी तरह की अलग-अलग हैकिंग, अलग-अलग Minecraft glitch वीडियो लेके आऊँगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।